Hello दोस्तों, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे नए वीडियो में। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से Aadhaar Card Download कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है आपके फ़ोन में। क्रोम ब्राउज़र हो या कोई भी ब्राउज़र हो, उसमें आपको गूगल ओपन कर लेना है। फिर आपको गूगल में टाइप करना होगा सर्च बार में। यहाँ पे आपको टाइप करना है U I D A I और सर्च कर देना है। देखिए, ये जो पहली वेबसाइट आ रही है वो आधार की वेबसाइट है। तो सबसे पहले आपको आधार की वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना होगा। तो हम क्लिक कर लेते हैं। फिर आपको यहाँ से आपकी भाषा सिलेक्ट करनी होगी। जो भी आपको भाषा सिलेक्ट करनी है वो आप कर सकते हैं। हिंदी, इंग्लिश, जो भी, मराठी, उर्दू, जो भी है आपकी आप पसंदीदा भाषा सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर यह आधार की वेबसाइट ओपन हो चुकी है। तो यहाँ से आपको ये जो ऑप्शंस दिख रहा है डाउनलोड आधार, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। फिर आपको यहाँ नीचे की ओर जाना होगा। यहाँ पे जो पहला ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड आधार, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। फिर अगर आपका Aadhaar Card पहले से बना हुआ है और आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आधार नंबर के ऊपर सिलेक्ट करके यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल सकते हैं। और अगर आपने नया कोई Aadhaar Card बनवाया है और आपका आधार अभी तक बना नहीं है और आपके पास कोई आधार नंबर नहीं है, तो आप एनरोलमेंट आईडी डालकर आपका नया बना हुआ आधार डाउनलोड करने के लिए आप एनरोलमेंट आईडी के ऊपर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप एनरोलमेंट आईडी का नंबर डालेंगे। दोस्तों, अगर आप नया Aadhaar Card Download करना चाहते हो तो वो कैसे करना है वो भी हम दिखाएंगे आगे, तो आप वीडियो पे बने रहिएगा। तो हमारा आधार पहले से बना हुआ है, तो मैं आधार नंबर के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे आधार नंबर डाल के आपको Aadhaar Card Download करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे आधार नंबर लिख दिया हुआ है। अब यहाँ पे नीचे की ओर जो ऑप्शंस आ रहा है वो ऑप्शंस आपको सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पे जो कैप्चा लिखा हुआ है, जैसा लिखा है स्मॉल में जो लिखा है वो स्मॉल में आपको लिखना है और जो कैपिटल में लिखा है वो कैपिटल में लिखना है। सिर्फ यहाँ से देख के आपको यहाँ पे लिखना है। तो पहला हमारा स्मॉल कैरेक्टर है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और इसे स्मॉल कर लेना होगा। तो ई स्मॉल है, जे कैपिटल है, तो फिर से आपको जे बड़ा लिखना होगा, फिर एस बड़ा लिखना होगा फिर से।
फिर यहाँ पे बी स्मॉल है, फिर डी स्मॉल है, फिर एन भी स्मॉल ही है, तो इसके ऊपर आप क्लिक करना होगा। फिर आपको सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करना होगा। तो आपने नया Aadhaar Card बनवाते वक्त नंबर दिया होगा आपका मोबाइल नंबर, तो उस नंबर पे ओटीपी आएगा। या आपने कभी आपके Aadhaar Card में आपने मोबाइल नंबर चेंज करवा लिया होगा तो जो भी आपने नंबर डलवाया होगा अपना Aadhaar Card में, तो उस नंबर के ऊपर ओटीपी आएगा। तो आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए ओटीपी सेंड हो चुका है, यहाँ पे ऊपर दिखा रहा है। जो भी ओटीपी है वो आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो हमने ओटीपी लिख लिया है यहाँ पे। फिर आपको वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक करोगे आपका Aadhaar Card Download हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है congratulation your Aadhaar card has been successfully downloaded. तो हमने Aadhaar Card Download कर लिया है। तो दोस्तों अभी हम इस Aadhaar Card को कैसे देख सकते हैं, तो यहाँ पे ऊपर आपको थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे आपको डाउनलोड्स के ऊपर क्लिक करना होगा। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर की ओर जो लिखा हुआ है ई आधार, तो वही Aadhaar Card है जो हमने डाउनलोड किया है, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा Aadhaar Card को खोलने के लिए। तो उसके ऊपर हम क्लिक कर लेते हैं। फिर यहाँ से आपको ऑप्शंस दिखाया जा रहा है आप कौन से फॉर्मेट में खोलना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे पीडीएफ व्यूअर में खोलना चाहता हूँ, तो मैं इसको जस्ट ऑन कर भी सकता हूँ और या ऑलवेज भी कर सकते हो आप, जो आपको ठीक लगे आप कर सकते हो। तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर यहाँ पे आपसे पासवर्ड मांगेगा, बिना पासवर्ड के ये Aadhaar Card ओपन नहीं होगा दोस्तों। तो आपको पासवर्ड डालना है होगा यहाँ पे। अगर आपका नाम है सूरज और आपका जन्म का साल है 1980, तो आपको यहाँ पे सूरज लिखना, सूरज का नाम के आगे के चार शब्द लिखना है, सिर्फ चार अक्षर लिखना है आपको। जैसे सूरज का एस यू आर ए, तो चार अक्षर वो आएगा। और उनका जन्म तारीख है अगर 1980 है साल का, तो वो डालना होगा। और आपको जो नाम के चार अक्षर आप लिखोगे वो कैपिटल में आपको लिखना होगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे लिख लिया है पासवर्ड। फिर आपको ओपन के ऊपर क्लिक करना होगा।
देखिए यहाँ पे Aadhaar Card Download हो चुका है। तो दोस्तों आप भी इसी तरह से Aadhaar Card Download कर सकते हो। तो दोस्तों अब हम देख लेते हैं अगर हमें नया Aadhaar Card Download करना है तो किस तरह से करना है वो भी हम देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको नया Aadhaar Card Download करने के लिए आपको एनरोलमेंट स्लिप चाहिएगी। जब आप नया Aadhaar Card बनवाते हो तो वहाँ से आपको इस तरह का एक स्लिप दिया जाता है, तो उसकी ज़रूरत रहेगी आपको नया Aadhaar Card Download करने के लिए। या फिर आपके मोबाइल पे मैसेज में भी आता है नंबर एनरोलमेंट आईडी, तो वो भी उससे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको इस स्लिप में दिया हुआ ये नंबर डालना होगा यहाँ पे। तो जिस तरह से हमने पहले दिखाया किस तरह से आपको डाउनलोड करना है Aadhaar Card, तो वही प्रोसेस आपको फॉलो करना है। गूगल पे जाके आधार की वेबसाइट पे आके आपको यहाँ तक आना आ जाना है। फिर डाउनलोड आधार के ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे आधार नंबर की जगह पे एनरोलमेंट आईडी सिलेक्ट करना होगा। फिर आपको यहाँ पे आपके एनरोलमेंट आईडी में आपके मोबाइल पे जो भी मैसेज आया होगा उसका जो भी पूरा अंक होगा वो डालना होगा। या फिर आप स्लिप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे स्लिप में जो नंबर दिया गया है ऊपर टू सेवन टू एट, तो ये पूरा नंबर आपको डालना होगा। फिर आपको डेट डालना होगा यहाँ पे दो हज़ार बीस बारह बारह। तो पहले आपको दो हज़ार बीस लिखना है और बारह बारह लिखना है। इस नंबर के बाद तुरंत आपको दो हज़ार बीस लिखना है, फिर बारह बारह लिखना है, फिर आपको लिखना है चौदह अट्ठावन चौदह। तो जो भी आपका टाइम होगा वो आपको लिखना होगा, यही नहीं लिख देना है आपको। तो जो भी आपकी स्लिप में टाइम होगा वो आपको लिखना है। तो पूरा नंबर आप लिख लेंगे। फिर आपको फिर से ये कैप्चा डाउन लिखना होगा आपको, जो यहाँ पे लिखा हुआ है M six N X E eight, तो वो आपको लिखना होगा। फिर यहाँ पे कैप्चा लिखने के बाद आपको सेंड ओ टी पी पे करना होगा। फिर जिस तरह से हमने पहले वाला Aadhaar Card Download किया था उसी तरह से ओ टी पी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे। जो भी आपने नया Aadhaar Card बनवाते टाइम डाला होगा वही ओ टी पी आपको डालना होगा। तो दोस्तों जिस तरह से हमने पहले Aadhaar Card Download किया था वही प्रोसेस फिर से आपको फॉलो करना है और उसी तरह से आपको पासवर्ड डालना है और उसी तरह से डाउनलोड करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और अगर आपका कोई भी सवाल है या सुझाव है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। आप हमें instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, instagram का आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो Video Dekhne Ke Liye आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching.